हेलो हाय एवरीवन तो आप सभी को गुड इवनिंग। बताइए क्या हाल चाल है और कैसे हैं आप लोग? मैंने सोचा काफ़ी दिन हो गया तो फिर से एक बार मिलते हैं। तो क्वेश्चंस तो अभी हम लोग नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन ठीक है, करते रहेंगे। बाकी हाल चाल मिलना बहुत ज़रूरी है। आप लोग बताइए, आप लोग की तैयारी कैसी चल रही है और रिवीजन वगैरह और सब कुछ आपका प्रॉपर चल रहा है कि नहीं चल रहा है? मैंने जैसा कि आपको बोल ही रखा है कि आपको अपनी स्पीड नहीं स्लो करनी है, ठीक है? तो पढ़ाई करते रहिए और बताइए कैसी मतलब स्मूथली चल ही रही होगी आपकी तैयारी, और कोशिश कीजिए कि स्मूथली ऐसे ही चलती रहे जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो जाता है, ठीक है? और एग्ज़ाम तक ही नहीं पढ़ना हमें, पढ़ने, पढ़ना तो हमेशा ही चाहिए, ठीक है? ज्ञानवर्धक चीज़ें हमेशा जो है प्राप्त करने के लिए हमें एकदम अग्रसर रहना चाहिए, ठीक है? तो और बताइए, नोट्स वगैरह आप लोग बना रहे हैं कि नहीं? नोट्स सब बनाइए अगर, तो बहुत लंबे नोट्स मत बनाइए, ठीक है? बहुत लेंदी मत बनाइए, शॉर्टकट वाले बनाइए जिससे आप क्विक रिवीजन कर सकें और वो चीज़ें आपके माइंड में जो है रुक सकें, मतलब रुक सकें, है ना? क्योंकि अभी आप बहुत डिटेल में बहुत कुछ ऐसा लिख के रख लेंगे तो वो पोथी रखने से आपका कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है? क्या पता आपने लिख के रख लिया और एग्जाम टाइम में आप उसको फटाफट रिवाइज ही नहीं कर पा रहे हो। तो इस वजह से आपको कोशिश करनी है कि थोड़ा थोड़ा बनाइए और उसको रिवाइज करते रहिए। और एक चीज़ मैं और दो तीन चीज़ें मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहती हूँ कि ये जो आपका क्या बोलते हैं, चाइल्ड डेवलपमेंट और या पूरा ह्यूमन डेवलपमेंट वाला जो आपका पेपर होता है, उसमें कुछ चीज़ें आपको पता है थोड़ी सी लर्निंग थ्योरीज वगैरह आती हैं और ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, ये सारी चीज़ें आती ही आती हैं और इनसे क्वेश्चन आना तो बिल्कुल फिक्स रहता है। तो वन लाइनर वाले क्वेश्चन या आप ये कह सकते हो कुछ क्वेश्चंस भी अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो वो बहुत अच्छी बात रहेगी। इसके लिए मैं आपको एक सजेस्ट करना चाहती हूँ, ये चैनल का नाम आपने सुना ही होगा, लेट्स लर्न। इस पर हिमांशी सिंह नाम की एक मैम है, वो बताती हैं, ठीक है। और वैसे तो वो सीटेट के लिए पढ़ाती हैं, लेकिन उनका जो चाइल्ड डेवलपमेंट वाला पोर्शन है वो हमारे लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। आपको पता ही है कि home science में चाइल्ड डेवलपमेंट का पोर्शन पूरा आता ही है। हमारा तो, हम तो पूरा ह्यूमन डेवलपमेंट पढ़ते हुए home science का जो पेपर है वो तो पूरा ह्यूमन डेवलपमेंट होता है, लेकिन उसके अंदर जो कुछ चाइल्ड डेवलपमेंट और चाइल्ड साइकोलॉजी से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते हैं उनमें आपको बड़ी मतलब बहुत हेल्प मिलेगी। तो आप उनके चैनल पे जाइए, आप डालेंगे कोई जितनी भी थ्योरीज हैं, जैसे आपकी एरिक एरिक्सन की है, फ्रॉयड की है, इसके बाद ब्रॉनफेनब्रुनर की है, कोहलर की है, कोलबर्ग की है, तो इनकी थ्योरीज उन्होंने बहुत अच्छे से करा रखी है। तो आप वहाँ जा करके उनकी, और वो वीडियोज़ उन्होंने बहुत ही मतलब सटीक वीडियो डाल रखी है। आप मतलब जितना आपको ज़रूरत है उतना ही वहाँ पे समझ लीजिए एक तरीके से पढ़ाया गया है। हालांकि उन्होंने तो बहुत एक्सप्लेन करके पढ़ा रखा है, बट आपको वो चीज़ें वहाँ से पिक करनी है जो जो चीज़ें आपके काम की हैं। तो वन लाइनर चीज़ें आप वहाँ से ले लेंगे ना, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट कभी पूछ लेता है। जैसे आपकी एरिक एरिक्सन वाली थ्योरी है तो उन्होंने वो पूरे आठ स्टेजेस दी है ना, तो उसमें पूछ लेता है कि ये वाली स्टेज कौन से नंबर की है, या फिर साइको सोशल थ्योरी की किसने दी है, फ्रॉयड की इतनी सारी जो थ्योरीज इतनी इंपॉर्टेंट है, साइकोसेक्सुअल थ्योरी उन्होंने दी है, कोलबर्ग की है, है ना, और कोहलर की है। तो ये सारी थ्योरीज से रिलेटेड क्वेश्चन आपको वहाँ मिल जाएंगे और स्टडी मटेरियल भी आपको अच्छा खासा मिल जाएगा। तो ये मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वहाँ जाइए और ज़रूर उसको आप जो है वहाँ पे पढ़िए और उसके नोट्स बनाइए। मैं मानती हूँ कि बहुत दिन नहीं बचे हैं, क्योंकि आ, क्या कहते हैं, एग्ज़ाम की जो डेट है वो आपकी आ सकती है, कभी भी आ सकती है, लेकिन आप वहाँ जा करके उसको ज़रूर पढ़िए, नोट्स बनाइए और कुछ उन्होंने क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करा रखे हैं, वो चीज़ भी आप कीजिए वहाँ पर के। तो ये सब चीज़ें हैं, मैंने सोचा आप लोगों को थोड़ा सा बता दूं। वैसे काफ़ी लोग जानते ही होंगे क्योंकि वो बहुत अच्छा पढ़ाती हैं और करते ही हैं वहाँ पे बच्चे पढ़ ही चुके होंगे, लेकिन लोगों को लगता है कि वो सीटेट का पढ़ाती हैं तो हमारा क्या वहाँ पे काम, बट ऐसा नहीं है। आपको वो चीज़ें पढ़नी है जो आपके मतलब की हैं, फिर वो चाहे कोई सीटेट वाला पढ़ाता हो, चाहे कोई PGT वाला पढ़ाता हो, चाहे कोई नेट वाला पढ़ाता हो। हालांकि मतलब आप, मुझे लगा तो मैंने आप लोगों से बोल दिया, तो आप लोग एक बार ज़रूर देखिएगा वहाँ जा करके, मैम ने काफ़ी अच्छा बता रखा है, बहुत हेल्पफुल है उनकी वीडियोज़। और दूसरी चीज़ ये है कि आप अपनी कॉन्टिन्यूटी और आपका जो पेशेंस है, ये दोनों चीज़ें आपको बनाए रखनी है। और पेशेंस भले आपका थोड़ा बहुत नौ दस हो जाए कभी कभार, क्योंकि हो जाता है, हम इंसान हैं और इंसान की प्रवृत्ति होती है कि हम जरा जरा सी चीज़ों को लेकर के थोड़ा परेशान हो जाया करते हैं, बट आपको परेशान नहीं होना है, ठीक है, इमोशनली और क्या कहते हैं, आपको एकदम स्थिर रहना है, ठीक है, अपने इमोशंस को एकदम कंट्रोल में रखना है कि परेशान नहीं होना ज़्यादा, और मेंटली भी एकदम बिल्कुल सुकून में रहिए, परेशान मत होइए, धैर्य रखिए, ठीक है। और मैंने बताया ना कि धैर्य को भले थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाए, बट आपकी जो रिवीजन करने की और जो पढ़ने की कॉन्टिन्यूटी है उसको आपको नहीं रोकना है, वो आपको करते रहना है। क्योंकि जैसे आपने, अगर आपने अपनी कॉन्टिन्यूटी बिगाड़ी तो वहाँ पर दिक्कत थोड़ी सी हो सकती है। रिवीजन डेली करिए, चाहे भले आप दो ही चैप्टर या एक ही चैप्टर का रिवीजन करिए, तो रिवीजन आपका एकदम रिवीजन वाली शिप आपको डेली लेती रहनी है। और बाकी यही सब चीज़ें हैं। और जो चीज़ें, एक चीज़ और कहूँगी, अगर कुछ चीज़ें आपको नहीं समझ आ रही हैं, बहुत टफ लग रही हैं, तो कोशिश कीजिए कि उससे आप किसी से उस क्वेरी को सॉल्व कर लीजिए, गूगल कर लीजिए, यूट्यूब पे चले जाइए, किताबों से देख लीजिए। इसके बावजूद भी अगर आपको लगता है कि नहीं सॉल्व हो पा रहा है तो उसको थोड़ा सा रोक दीजिए और दूसरी चीज़ों पर फोकस हो जाइए, जो चीज़ें आप कर सकते हैं उसको आप थोड़ा सा बाद में, जब आपका माइंड बिल्कुल कूल हो, आप परेशान ना हो, आपको लगता है कि सॉल्यूशन मिल सकता है, क्योंकि हम एक ही चीज़ के लिए अगर बार बार उस पर कोशिश करते हैं और उसका सॉल्यूशन नहीं मिलता है तो माइंड थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट होने लग जाता है। तो उस चीज़ को आपको छोड़ करके क्या करना है, आपको एक नॉर्मल जो चीज़ आप पढ़ सकते हैं, जो चीज़ आप पे, जिस पे आपकी कमांड है, उसको रिवाइज करिए, उसको समझिए, और जिसका सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा वो मिल ही जाएगा, उसको परेशान नहीं होना है आपको, ठीक है। तो चलिए, इतनी बातें हमारी बहुत हो गई। और जैसा कि आज गांधी जयंती है तो आप सभी को गांधी जयंती की भी हार्दिक शुभकामनाएं। और चलिए फिर आप लोग पढ़ाई करते रहिए, और गांधी जी से हम ये सीख ले सकते हैं कि वही वाली बात है, संयम रखना चाहिए और धैर्य रखना चाहिए, ठीक है। हमें बिल्कुल हड़बड़ाना नहीं है, और हड़बड़ा मतलब हड़बड़ा करके कोई काम नहीं हो पाता है, ठीक। तो शांति से एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ, एक कॉन्टिन्यूटी के साथ आपको अपनी तैयारी रखनी है, और जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाता तब तक आपको पढ़ते रहना है। और एग्ज़ाम के बाद भी हमें पढ़ना है, लेकिन एग्ज़ाम के बाद आपको ज्ञान के लिए पढ़ना है। लेकिन अभी भी, अभी भी हम पढ़ रहे हैं उससे हमें ज्ञान तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन आपका पहला प्रायोरिटी क्या है, पहला फोकस हमारा क्या है, एग्जाम को क्रैक करना, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई, फिर से हम लोग जो है कुछ क्वेश्चंस के साथ मिलेंगे। कुछ क्वेश्चंस मैंने बनाए हैं, आपको आज या कल में मिलेंगे, कब मिलेंगे ये नहीं कह सकती, बट मिलेंगे ज़रूर। चलिए फिर तब तक के लिए आप लोगों ध्यान रखिए, पढ़ाई कीजिए और स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।